हेलो बेटा, आप सभी को मेरा नमस्कार। आप समझ ही गए होंगे कि मैं यहां बात किसकी कर रहा हूं। यहां बात कर रहा हूं मैं UDESHYA series की, जिसको आप लोगों ने बहुत प्यार दिया है। मैं उस सीरीज की बात कर रहा हूं जो बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है। मैं उस सीरीज की बात कर रहा हूं बेटा जो जिसके अंदर हम जहां 10 और 12 लेक्चर लगते हैं। 10 और 12 लेक्चर का मतलब है, ठीक है, लगभग 24 घंटे, आप समझ रहे हो, उसको हम 2 से 3 लेक्चर में कन्वर्ट कर रहे हैं, आप समझ रहे हो। यहां पर हम NCERT line wise line cover कर रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, यहां पर आपका टाइम बचाना चाह रहे हैं, क्योंकि देखो टाइम उतना ही है, उस टाइम को कैसे यूटिलाइज करना है स्मार्ट तरीके से, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर हम आपके काफी घंटों को बचा लें और उन बचे हुए टाइम के अंदर आप मल्टीपल टाइम रिवीजन कर लो, तो लक्ष्य को पाने से कोई रोक नहीं सकता, सिंपल सी बात। तो UDESHYA series की बात कर रहा हूं बेटा, क्योंकि बच्चों को लगा कि UDESHYA series रुक गई है। मैं आपको बता दूं, UDESHYA series को, ठीक है, हम लोगों ने फेजों में लॉन्च किया था, आपको पता होना चाहिए। तो बच्चों के बहुत सारे मैसेज आए कि सर UDESHYA series को वापस रीलॉन्च कर दो, वापस स्टार्ट कर दो। तो मैं बता दूं बेटा, UDESHYA series कंटिन्यू चल रही है, ठीक है, उसका एक फेज कंप्लीट हो चुका है, एक फेज आपका कंप्लीट हो चुका है बहुत बेहतरीन तरीके से, जिसमें ह्यूमन रिप्रोडक्शन मैंने पढ़ाया था आपको, जहां 10 से 12 लेक्चर लगते हैं वहां मैंने उसको 3 लेक्चर में खत्म किया है, ठीक है। ऐसी हर टीचर ने जहां 10 से 12 लेक्चर लगते हैं उस पूरे के पूरे चैप्टर को बिल्कुल कंसाइज किया है, क्लियर है। तो वो सीरीज आपकी कंटिन्यू है, एक फेज हमारा कंप्लीट हो चुका है बहुत अच्छी तरीके से। और मैंने बोला भी था जब हमारा एक फेज कंप्लीट होगा हम उस फेज का प्रॉपर टेस्ट लेंगे। आप टेस्ट प्रॉपर तरीके से दोगे ओएमआर शीट पर, और टेस्ट देने के बाद आप अपनी एनालिसिस करोगे, अपनी कमियों को आइडेंटिफाई करोगे, फिर उन कमियों पर काम करोगे, ठीक है। और उसका सेकंड फेज हम स्टार्ट कर देंगे। सेम सेकंड फेज में आपको करना है, सेम थर्ड फेज में करना है। तो इस पूरी सीरीज को हमने कुछ फेजेस में डिवाइड किया है। फेज में डिवाइड करने का पर्पस मैंने आपको बताया था, छोटे छोटे गोल, छोटे छोटे टारगेट। जब हमारे छोटे छोटे टारगेट पूरा होते हैं तो हमारा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है और हम अपनी कमियों को आइडेंटिफाई कर पाते हैं, और हम उस कमियों को आइडेंटिफाई करके उन पर काम करते हैं और बेहतर तरीके से सेकंड फेज को हम टारगेट करते हैं। तो आपका फर्स्ट फेज कंप्लीट हो गया है, ठीक है। आपके ढेर सारे मैसेज आए इसलिए मैं बता दूं, ठीक है, ऐसा नहीं है सीरीज रुकी है, सीरीज कंटिन्यू है। आपका फर्स्ट फेज कंप्लीट हो गया है, ठीक है। और फर्स्ट फेज कंप्लीट होने के बाद अब बारी आती है टेस्ट की, क्लियर है बिल्कुल। तो बारी आती है टेस्ट की, तो मैं बता दूं फर्स्ट फेज का टेस्ट 30 जून को है, ठीक है, 30 जून को है, बिल्कुल 2 से लेकर के 5:20 के बीच में है, क्लियर है बिल्कुल। 2 से लेकर के 5:20 के बीच में संडे है उस दिन, क्लियर है बिल्कुल। हाँ, और आपके सिलेबस जो आपके कंप्लीट हो चुके हैं, जैसे फिजिक्स में, ठीक है, electrical charge in field and electrostat, ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक, और केमिस्ट्री के अंदर liquid solution and basic of OC, ठीक है। और बॉटनी की बात करते हैं sexual reproduction in flowering plant, और जूलॉजी में ह्यूमन रिप्रोडक्शन, इतना हमने करा दिया है। तो इस सबको एक बार रिवाइज कर लो, और रिवाइज करके, ठीक है, थर्टीन जून को इसका टेस्ट सबको देना है। और टेस्ट देने के बाद ए, और ध्यान रखना आपको टेलीग्राम पर इसका टेस्ट मिलेगा, अभी पहला टेस्ट टेलीग्राम पर मिल रहा है, साथ में आपको ओएमआर शीट मिलेगी, ओएमआर शीट और टेस्ट को आपको प्रिंट कराना है, और दो से लेकर के पांच बीस के बीच में प्रॉपर तरीके से टेस्ट को आपको देना है। टेस्ट देने के बाद अगर गलतियां होती हैं तो उनको आइडेंटिफाई करोगे और उन गलतियों पर फिर से काम करोगे, ठीक है, अपने वीक पॉइंट को आइडेंटिफाई करोगे, फिर उन पर काम करोगे, ठीक है। तो क्लियर, क्लियर है, हमारा एक फेज कंप्लीट हो गया। अब सेकंड फेज में हम एंट्री कर रहे हैं, सेकंड फेज में हम एंट्री कर रहे हैं। अब सेकंड फेज का सिलेबस क्या होगा, कब से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं यहां पर उद्देश्य जो 12th dropper series है, ठीक है, एनसीईआरटी neet NCERT batch है, फेज टू की बात कर रहे हैं। फेज टू की अगर हम बात करते हैं सिलेबस क्या क्या होगा फेज टू का, देख लो एक बार, ठीक है। फ्राइडे से हम स्टार्ट कर रहे हैं ट्वेंटी एथ जून से, क्लियर है बिल्कुल। ट्वेंटी एट जून से हम स्टार्ट कर रहे हैं फ्राइडे को। तो फ्राइडे को आपको फिजिक्स का लेक्चर मिलने वाला है एसीपी सर के साथ, और एक मेरा लेक्चर मिलेगा, ठीक है, जूलॉजी का, रिप्रोडक्टिव हेल्थ। तो रिप्रोडक्टिव हेल्थ में जहां पांच से छह लेक्चर लगते हैं, मैं इसको सिर्फ दो लेक्चर में कराऊंगा। NCERT line wise line cover कर दूंगा। फ्राइडे को मेरा पहला लेक्चर आ रहा है, ठीक है, सैटरडे को मेरा दूसरा लेक्चर है। इन फ्राइडे सैटरडे के अंदर मैं पूरा चैप्टर करा दूंगा। हम चाहते हैं बचे हुए टाइम के अंदर आप मल्टीपल टाइम इसको रिवाइज करो, और रिवीजन करने के बाद, ठीक है, आपका कॉन्फिडेंस लेवल अपने आप बढ़ जाएगा, ठीक है। तो हम इसको बहुत जल्दी सीरीज को खत्म करेंगे जिससे कि आप इसको मल्टीपल टाइम रिवाइज कर पाओ, ठीक है। मेन पर्पस है कि टाइम को बचाओ, उस टाइम को multiple time revision, question practice और टेस्ट में यूटिलाइज करेंगे, जिससे कि अपने लक्ष्य को हम, ठीक है, ले पाए, ठीक है। अगला अगेन आगे बात करते हैं हम, देखो फ्राइडे सैटरडे को फिजिक्स और जूलॉजी चल रही है, मंडे और ट्यूसडे को, Wednesday, Thursday and Friday, Friday तक, अच्छा ध्यान रखो मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे आपकी फिजिक्स चल रही है, मतलब फिजिक्स आपकी वेडनेसडे तक चलेगी continue, Friday Saturday Monday Tuesday Wednesday. पर यहां पर जूलॉजी दो लेक्चर में खत्म हो जाएगी, मैं चैप्टर फिनिश कर दूंगा। फिर पैरेलल बॉटनी स्टार्ट हो जाएगी तरुण सर की, ठीक है, जहां पर principle of inheritance and variation बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है, कर लेना। ह्यूमन रिप्रोडक्शन से दो क्वेश्चन इस बार भी आए थे, जो री neet हुआ था उसमें भी दो क्वेश्चन थे, तो इसके दो क्वेश्चन का वेटेज है, और प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस का तो वेटेज है ही यार, ठीक है। बायोटेक के बाद सेकंड नंबर पर प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस और मॉलिक्यूलर बायोलॉजी आती है, ठीक है। तो इसको अच्छे से करना है आपको, बिल्कुल डेट नोट कर लेना कौन कौन सी डेट को क्या क्या होना है, एकदम अलर्ट रहना, ठीक है। ये सारे वो हाई वेटेज टॉपिक है जिनको कवर करने हैं। और फिजिक्स के बाद यहां पर केमिस्ट्री चालू कर देंगे हम, ठीक है।
पीसी स्टार्ट हो रही है, ठीक है, physical chemistry Sarvesh sir start कर रहे हैं, ठीक है। थर्सडे फ्राइडे, थर्सडे फ्राइडे को आपकी फिजिकल केमिस्ट्री चलेगी जिसमें केमिकल काइनेटिक्स चलेगी, ठीक है। ऐसी ही अगर मैं ओसी की बात करता हूं, वीटी सर ले रहे हैं आईयूपीएसी, ठीक है, वीटी सर तीन दिन के अंदर आईयूपीएसी एकदम ब्रेन में सेट कर देंगे, क्लियर है, पता है मुझे, ठीक है। फिर अगेन, ठीक है, गौरव गुप्ता सर आपकी फिजिक्स कंटिन्यू कर देंगे और यहां पर आपकी फिजिकल केमिस्ट्री अगेन फिर से चालू हो जाएगी, ठीक है, जो सर्वेश सर लेंगे, और लास्ट में वीटी सर आईयूपीएसी का एक लेक्चर और लेंगे। सारा प्लानर आपके सामने है, कमर कस लो, ठीक है, समझ रहे हो, ये डेट नोट कर लो, इन डेट को आपको इस सारे लेक्चर लाइव मिलने वाले हैं, ठीक है। कहां पर मिलेंगे, वही, ठीक है, sankalp neet vedantu official channel पर मिलेंगे, ठीक है। टाइम ऑलरेडी मेंशन है ही, अच्छा टाइम आपको पता ही है, हाँ चार बजे एक लेक्चर आएगा और एक आठ बजे लेक्चर आएगा, ठीक है। इवनिंग में आठ बजे लेक्चर आएगा और ये भी, ठीक है, आफ्टरनून के अंदर चार बजे लेक्चर आएगा। ये चार बजे वाली सीरीज है, ये आठ बजे वाली सीरीज है, डेट सारी मेंशन है, दिन सारे मेंशन है, फेज टू की बात चल रही है। ऐसे ही फेज टू कंप्लीट होगी और फेज टू कंप्लीट होकर के हम उसका टेस्ट लेने, लेने वाले हैं। उसमें टेस्ट आप प्रॉपर तरीके से दोगे, ओएमआर शीट पर दोगे, संडे वाला दिन होगा और प्रॉपर पांच से लेकर के वो दो से लेकर के पांच बीस के बीच में दोगे। अगेन जो कमियां होंगी उसको आइडेंटिफाई करोगे, एनालिसिस करोगे, ठीक है, और फिर उस पर काम करोगे। ऐसी स्टेप बाय स्टेप लगभग पांच से छह फेजेस के अंदर ये पूरी सीरीज आपके ब्रेन में सेट हो जाएगी, समझे। इसके अलावा अगर आप कुछ और भी चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि और हम क्या-क्या पैरेलल स्टार्ट कर दें और हम क्या-क्या ऐसा करें जो आपके बेनिफिट के लिए हो, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में आप बताते जाना, आप बताते जाओगे उसके हिसाब से जहां जहां बैंडविड्थ होगी हम उस चीज को लॉन्च करते जाएंगे, क्लियर है बिल्कुल। तो कमेंट सेक्शन में अपने जो भी व्यू हो, ठीक है, जरूर देना, ठीक है। तो सीरीज हम 28 से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, सेकंड फेज। फर्स्ट फेज का टेस्ट 30 को है, ध्यान रखना है आपको, ठीक है। और यहां 20 और 20, 28, 29 को आपकी सीरीज चालू हो रही है। जूलॉजी में दो दिन में खत्म कर रहा हूं, ठीक है। इधर फिजिक्स चालू हो जाएगी एसीपी सर की, फिर केमिस्ट्री चालू हो जाएगी सर्वेश सर की, फिर फिजिक्स चालू हो जाएगी। इधर आपकी जूलॉजी है, फिर बॉटनी है, फिर आईयूपीएसी है और फिर फाइनली आपकी सर्वेश सर फिजिकल केमिस्ट्री करा रहे हैं। लास्ट में एक आईयूपीएसी का एक और चैप्टर है। तो सारा प्लानर आपके सामने है। सीरीज का मेन जो मोटो है, बड़े-बड़े चैप्टर्स को जिनमें बहुत लेक्चर लगते हैं कंसाइज फॉर्म में, ठीक है, दो से तीन लेक्चर में कंप्लीट करा देना, जिसमें एनसीईआरटी पूरी इंक्लूड हो, बेसिक्स से पढ़ाना, बिल्कुल जीरो से पढ़ाएंगे। जहां जहां क्वेश्चन प्रैक्टिस करा सकते हैं टीचर वहां क्वेश्चन प्रैक्टिस भी कराएंगे, क्लियर बिल्कुल। और जहां जहां रिवाइज करा सकते हैं रिवाइज भी कराएंगे, ठीक है। तो कम टाइम के अंदर बहुत बेहतर तरीके से पूरे कंटेंट को लेटेस्ट पैटर्न और लेटेस्ट एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग आपके ब्रेन में सेट करना, ये मेन उद्देश्य है सीरीज का, क्लियर है। तो उद्देश्य समझ में आ गया, तो सेकंड फेज हम लॉन्च कर रहे हैं, तो आप कमर कस लो 28 जून को, ठीक है। मिलते हैं बेटा 28 जून को क्लास के अंदर, फिजिक्स और जूलॉजी की क्लास, इवनिंग में जूलॉजी और आफ्टरनून 4 पीएम फिजिक्स की क्लास, ठीक है। तो कमर कस लेना बेटा, ठीक है, मिलते हैं।